भित्ती चित्रकला यानी की म्यूरल सबसे पुरानी चित्रकला है प्रगेतिहासिक युग के एतिहासिक रिकॉर्ड में पहले मिट्टी के बरतन बना जाते हैं लेकिन कुछ समय बाद लोगों ने मिट्टी का उपयोग देवारों पर चित्रकला बनानी के लिए उपयोग करने लेगे तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये उसी तरह का मिउरल आर्ट है जो कि हम लोगों ने मिलके तैयार कि है इसका आगे पुरा प्रण दिया जाएगा धन्यवाद क्रिश्ण विज्वल आर्ट क्रिश्ण विज्वल आर्ट में एक बार प्रिसे आपका स्वाड़ आप जैसा कि आप देख पार है हमारे कुछ ये बहुत बड़ा द्रीम पेंटिंग है और इसमें पूरा टूडी आर्टवर्क नहोंने किया है आप देख पर एक पूरा एंबो सुभरा हुआ है विज्वल इंटी मदब से बहुत अच्छा काम निला है और जिदे जी ने पूरे इक प्रिंटी की मदब से इसको बहुत भारा है आप जितना गुलो देख पर इसकेंदर ये प्लानेट है उपकर सब हुद्धि उपकर सु तो कला और कलाकार के क्या कहने है उनकी उंगलियों का जादू सिर्फ कैन्वस पर नहीं बलकि आपकी दिल में भी उतर जाता है कलाकार कभी पत्रों, गुफाओं, कंद्राओं में कला को तरासता रहता था तो कभी कैन्वस पर खुशूरत रंगों में इसे उतारा गया है कभी ओईल पेंटिंग, सजीब दिखती, बोलती नजराती तो आज लाइज देखते हैं 3D पेंटिंग का जमाना है 3D पेंटिंग, आम पेंटिंग की तरह ही होती है बस इसे थ्री डाइमेंशन तरीके से बनाया जाता है पॉपलर्टि के कारण आज कल 3D पेंटिंग के कलाकर चौक, चौराह, फुटपाथ, शौपिंग मॉल, ऑफिस, घर में अपनी कलाका जादू देखे रहे हैं कलाकर 3D पेंटिंग मनाने के लिए सबसे पहले आबज़क्ट का फोटो खीसता है या लिटा है इसके बाद उस फोटो को गिरेट या डारेट फ्री हेंट की मदद से उसको 3D पेंटिंग बनाई जाते हैं यह तो आर्टिस्ट तो कई होते हैं मगर वो सबसे ज़्यादा फेमस हो जाते हैं जिनकी पेंटिंग वास्तिरिक लगे और उन्हें देखकर किसी को भी भरम हो जाए इस तरह की पेंटिंग को 3D स्केचिंग या 3D पेंटिंग भी देखते हैं घर से निकलते शमय अक्सर हम फ्लाइ ओवर रेलवे स्टिशन या फुर एयरपोर्ट की देवारों पर बनी बड़ी बड़ी पेंटिंग से देखते हैं यह पेंटिंग देखकर मानो ऐसा लगता है कि चीजें बिलकुल हमारे सामने पस्तित हों लेकिन ऐसा होता नहीं एक खाशियत है मूरल आर्ट की कि मूरल आर्ट मतलब रंगों की मदद से देवार पर बनाए गए पेंटिंग है कि विलकुल जीवन लगती है तो इसे वाल मूरल का साइज आपको बताना चाहता हूं लगबक ऊचा ही है इसकी 9 फिट और लंबा ही है लगबक 11 तो पी-ओ-पी की मदद से इसको पैयार किया गया है उसके बाद एक्रेलिक कलर की मदद से लिक्विड फॉर्म में आते हैं लग्रिक एक्रेलिक कलर की अच्छा हुआ है और दिखने में काफी सुन्दर देखता है और फिगर है फिगर में भी काफी डिटेल्स किया गया है आपडेट पर एक टैक्चर के साथ इसको फिल दिया गया है और बैग्रांड में पुरा स्पेस दिया गया है लाइप दिख रहा है थेंक्यू वेरी अमरिसा बढले वे लोगा